हाँ जी गुड मॉनिंग हाँ जी क्या चल रहा था सर जी हमारा हमारा चल रहा था Efficient Market Hypothesis उसमें हमने क्या किया था Run Test Actual में क्या था याद दिला देता हूँ पिछली क्लास में हमने कवर्ड किया Efficient Market को टेस्ट किया जाता है और तीन टाइप के Efficient Market मैंने आपको समझाया था एक था Weak Form और एक था Strong Form और एक था Semi-Strong Form और हमें टेस्ट करना था Efficient Market का मतलब मैंने कहा था Perfect Competition It means किसी भी तरह से आप अनुमान नहीं लगा पा रहे हो कि जो Sensex या Nifty है किस तरफ जाने वाला है बढ़ने वाला है, कम होने वाला किसी को कुछ अंदाजा नहीं है अगर आप Gassing कर पाते हो कि यार ये Share खरीद लो Market किदर जाने वाला है तो फिर तो Efficiency कहा है मेरी बात समझने की कोशिश करना Efficient Market मैं डीटेल में समझा चुका में क्यों अभी बात करूँ हाँ, जो आज के लिए काम की बात है वो करता हूँ उसमें हमने वीक फॉर्म को टेश्ट करने की कोशिश किया था और सर वीक फॉर्म ओफ Efficient Market क्या होता है तो मैंने आपको बताए था कि यह बहुत सारे टेक्निकल टूल्स है इट मिंस सिर्फ और सिर्फ चार्ट देखकर पता लगा लो कि शेर का प्राइस फ्यूचर में बढ़ने वाला है कि कम होने वाला सिर्फ और सिर्फ कुछ नहीं हमें कुछ भी नहीं देखना है हम सिर्फ चार्ट देखेंगे चार्ट समझती होना लाइन चार्ट बारचर और उस चार्ट को देखकर पास्ट इयर की इन्फोर्मेशन को यूज करके अगर हम बता पाए कि यार यह शेर बढ़ने वाला खरीद लो ऐसा मार्केट एफिशेंट मार्केट नहीं है एफिशेंट मार्केट का मतलब है कि आपको क्या किसी को भी पता ही नहीं लगे कि मार्केट किदर जाने वाला है हां तो अगर हम तो हम लोगों को क्या दिया रहता है हम लोगों को कुछ past year के price दिये रहते हैं और उन past year के price को देखकर हमें पता लगाना होता है कि market किस और जा रहा है अगर हम पता लगा पाए तो ऐसा market inefficient है और पता ही ने लग पारा कि भया share का price कम होना है कि ज़्यादा होने वाला तो हाँ अब पता ने लग रहा ना तो ऐसा market efficient है और efficient भी है जरूर लेकिन बहुत ज़्यादा test नहीं कर पार है हाँ हम यह बता सकते हैं कि यह weak form और भी फिर और information को यूज करके तो भी पता ले तो फिर वो semi strong फिर strong वो बड़ी सारी बते हैं अभी सिर्फ हम weak form को test कर रहा है it means sir कहना क्या चाहते हो कहना बिल्कुल simple सी बात है मैं कहना चाहता हूँ कि हम लोगों को कुछ past price दिया रहेगा और उसके basis पे हमें पता लगाना है कि share का moment किस तरफ जा रहा है ठीक और पता लगा पाए तो inefficient ठीक और run test में हम यही कर रहा थे run test में हम लोगों ने plus minus plus minus plus minus वो याद करो question है अगर number of plus जाद number of runs बोलते है number of runs जादा है तो भी पता लगा पाओ के number of runs कम है तो भी पता लगा तो हमने क्या कहा था average run होना चाहिए एक range दिया था ऐसी कुछ है तो हमें total मिला कर तीन test करने थे एक था run test एक है autocorrelation test जो आज करना है और एक serial correlation test वो भी आज ही करना और ऐसी बात है कि इस attempt में question आया हुआ है और बच्चों का ऐसा लग रहा हो पहली बार ये question आगा है भई पहली बार आया जरूर है पर मुझे नहीं लगता कि सायधी कोई teacher होगा जिसने ये autocorrelation test आपको करवाया नहीं होगा जो लोग मेरी पिछली recording भी किया है ना purchase किया होगा दो साल पहले उन लोगों को भी मैंने autocorrelation test करवा रखा है चाहो तो अपनी book खुल कर देख लेना हाँ उस समय ये जरूर बोला था कि यार बुक में तो नहीं है question मैंने कई बाहर से उठाया है और same question आज भी करवाँगो मैं same question जो पहले करवा रखा होई तो sir इसका मतलब हमें जो PM में नहीं है questions जो study material में नहीं है क्या वो भी करना है हाँ जी हाँ आपको books से सारे questions करने है लगेगा जरूर ऐसा कि यार लंबी class जा रही है पर बिटे 100% कर लो ज्यादा अच्छा तो sir आज क्या पढ़ने वाले पहले नाम लिखवा देता हूँ आज मुझे total मिला कर दो topic पढ़ना first correlation तो आप समझते हूँ autocorrelation test यह अज तक पूछा नहीं गया serial correlation कुछ है नहीं है वैसे समझाओगे autocorrelation test पहले बात उसी की कर लेते हैं autocorrelation test समझा दूँगा तो serial correlation test automatic समझ में आजाएगा पर पहले बात को समझते हैं कि है क्या चक्कर चक्कर बड़ी symbol सी बात है correlation का मतलब portfolio management में detail में पड़ा sir एक positive correlation होता है दोसरी की stock के बीच में एक बढ़ता है तो दूसरा भी बढ़ता है एक गिरता है तो दूसरा भी गरता है this is positive correlation एक सरा negative correlation होता है क्या होता था बिटी समय sir एक stock बढ़ता था तो दूसरा कम है it means हम बोलते हैं दोनों का आपस में negative correlation और अगर correlation zero है तो sir correlation zero है तो पता ही नहीं एक stock किदर जाएगा दूसरा stock का कोई correlation ही नहीं है ना sir पस मुझे भी past years के past periods के share के price दिया रहे हैं के index का price दिया रहेगा मान कि चलो closing price ठीक है अब price दिया रहेगा मान लो 10 दिन का price दिया है 10 दिन का ठीक है और 10 days के price को मैं divide कर रहा हूं 5-5 दिन के price में ठीक से सुनना मैं जो बोलना चाहता हूं हाला कि example के तुरू समझाऊंगा पर अभी ठीक से सुनना मेरी बात को 10 दिन के price को 10 दिनों के price को मैंने दो उसको divide कर दिया 5-5 दिनों है 5 days 5 days और उन 5-5 days के बीच में में correlation निकालने की कोशिश करूँगा सुनना धियान से 5 दिन का price और 5 दिन का price और उनका moment देखूँगा कि यह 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 पाच दिन का price बढ़ रहा है तो अगले पाच दिन का price बढ़ रहा है कि कम हो रहा है एक को X ले लिया पाच दिन के price को और एक को ले लिया यह पिरिएड वन पिरिएड टू भी बोल सकते हूं और फिर मैंने relation निकाला सर कैसे निकाला हूं इसके change का relation निकालना पड़ता हूं मैं आपको समझा रहा हूं अगर दोनों के दोनों period 5 days period 5 days के बीच में correlation positive है positive है का मतलब एक period का बढ़ा तो दूसरे का भी बढ़ा ओ हो बात समझने की कोशिश करना तो अगले पास दिन का अगर बढ़ेगा तो उसके बाद वाले पास दिन का क्या होगा सर बढ़ेगा positive correlation क्या अनुमान लगा लोगे है सर पास दिन का बढ़ा तो अगले पास दिन का भी बढ़ेगा positive correlation बता दिया कि क्या होने वाला अच्छा सर इसका मतलब हम correlation निकाल रहा है हाँ और correlation positive है तो बिट्टे समझ लो correlation positive है तो अगर एक period का बढ़ता तो दूसरे period का भी बढ़ेगा बिना बोले निकाला अच्छा सर मतलब correlation negative होना चीए नहीं बिट्टे तो भी अनुमान लगा लोगे पास्ट का correlation निकाल रहा हूँ यार एक period का बढ़ता तो दूसरे का कम होता है ठीक है मतलब negative correlation है negative correlation है मतलब बढ़ा है अगले period का तो उसके बाद वाले period का क्या होगा कम होगा लगा लिया नँमान अनुमान ही तो नहीं लगाना है अगर आप पास्ट प्राइस को देखके अनुमान लगा रहा है तो ऐसा market inefficient है तो सर कोरिलेशन positive भी नहीं होना चाहिए correlation negative भी नहीं होना चाहिए तो correlation होना कितना चाहिए 0 अगर correlation 0 है तो सोचो दो period का मैंने correlation निकाला और एक का दूसरे से कोई relation CP नहीं है 0 है तो अब बोलो सर इसका मतलब अगर एक period का बड़ा सा दूसरी period का नहीं पता यही तो है ऐसा market है efficient market weak form of efficient market अच्छा तो अगर मैं कहूं autocorrelation test कुछ नहीं है साहब कुछ नहीं है सिर्फ correlation निकालना जो किया portfolio management में जमाने भर के question किये correlation निकालने के वह यहां करने वाले है बस पता नहीं था कि क्या है तो sir correlation 0 लाने की कोशिश करने यह 0 आया sir 0 कहां से आयागा बड़ी मुश्किल से तो correlation 0 था पैटे 0 नहीं जिसे run test में करेंज देते थे थे ना हम correlation में यह करेंज देंगे यह 0 नहीं 0 के आसपास चलेगा मतलब sir 0 से थोड़ा सा कम 0 से थोड़ा सा ज्यादा आसपास 0.25 0.25 0.25 अगर इसके बीच में है तो हम कहेंगे ठीक है भई efficient है लेकिन पूरी तरह से positive है यह इधर negative है तो हम कहेंगे फिर तो यह आप पता लगा लोगे ठीक इस आटो correlation test simple है हमें correlation निकालना है दो period का और correlation क्या आना चाहिए 0 के आसपास तो यह efficient है अगर 0 से दूर है तो inefficient है positive है तो inefficient market क्योंकि आप अनुवान लगा लोगे negative है तो inefficient market sir लिखे किया थोड़ा सा yes sir serial correlation test क्या हुआ है इसमें भी relationship निकालना correlation निकालना sir correlation थोड़ा सा अंतर थोड़ा सा तो लिखें आते है तो लिखें तो nya थोड़ा यह तो R2 Correlation Test, we calculate correlation between two periods. Correlation is between minus 0.25 to plus 0.25 that is near to 0. So, then such market is called weak form of efficient market. I am saying that if I put this lecture on YouTube, then try to do the first lecture on efficient market. market is about a bit of a bit of an idea. Then you understand the idea of a bit. You don't understand the idea of a bit. Then you understand the idea of a bit. Then, you don't understand the idea of a weak form. In the previous class, I have explained the theory. I have explained the theory. Okay, sir. Sir, the story of a practical question is that you can explain it. Yes, sir. This is the question in front of you. So, the serial correlation test, I will do it in this way. I will do it in this way. So, in this question, you will see what the way is. You have given 10 days. It will be more than 10 days. You can give the price. The price is 500, 520, 555. So, what do we have to do, sir? It is a very simple thing. We have to divide the price in two parts. This is my period 1. and this is my period 2. And this is the correlation. It is the correlation in this change. It means that you say, first, it was 500, it was 520. So, it will increase? Yes. How many rupees? 20 rupees. Then, this increase. How many rupees? 30 rupees. Then, it is less. 20 rupees. Then, it is increased. 30 rupees. This is the change. And after this, what will be the change? There will be the change. Here will be the change. And in this price, what will be the change? Correlation will be the change. Just nothing. Do you understand? Okay, sir. Sir, we will work here. Let's start. Sir, we will see the change. How do we have to do the presentation? I will give the presentation. I will give the presentation. I will give the ICAI. Okay, sir. I will give this. I will give the presentation. He is done. What will we do now? हम लोग यह हो गया मैं period 1 यह हो गया period 2 इसमें 3 एक तो 1,2,3,4 आ जाएगा ठीक है सर 1,2,3,4 इसके बाद price जाएगा price इसके बाद change जाएगा और 1 percentage करके क्योंकि मेरे serial correlation test में काम आने वाला है यह एक तो एक दो तीन चार एक दो तीन चार यह ले लिए इसको period 1 और इसको ले लिए मैंने period 2 यहां क्या जाएगा day यहां क्या जाएगा price closing price अगर बहुत सारा price दिया रहता हूं और यहां जाएगा change और यहां जाएगा percentage percentage की जरूरत नहीं है autocorrelation test में इसकी जरूरत पढ़ती है serial correlation test में क्योंकि मैं यार इसे example में मैं चाहता हूं आपको दो नहीं करवाद हूं autocorrelation test भी करवाद हूं और serial correlation test भी तो एक काम करते हैं दोनी चीज़े यहां कर लेते हैं अगर question में सिर्फ autocorrelation test मांग रहा है सर तो इस percentage की column वाली जरूरत नहीं है आपको day price change of percentage one two three four five price कितना कितना है सर जी सर है 500 उसके बाद 520 उसके बाद 550 उसके बाद 530 और उसके बाद 560 और यहां कौन सीट दिन से start होका 45 तक हो गया 6 7 8 9 10 आप यहां भी 1 2 3 4 5 लीग सकते बाद कुछ नहीं है ठीक इसको आगे से हम x ले लेंगे इसको बाद लेंगे जब correlation निकलेंगे था प्राइस बोल दो सर 580 580 530 540 570 और 550 अब यह पीडियर वण है और इसमें चेक करो पहले शीर का प्राइस कितना था 500 से कितना हो गया 520 तो क्या बढ़ा यस कितने रुपय से 20 रुपय से क्या फिर बढ़ा यस 550 हो गया 520 तो सर 30 रुपय से बढ़ा गया सर अब 20 रुपए से कम हो गया और फिर बढ़ गया और कितने रुपए से बढ़ गया 30 रुपए से बढ़ गया ठीक ऐसे इसका भी कर लेते सर कैल्कुलेटर उठा लो आपसे कैल्कुलेशन बहुत मिश्टेक होती है 580 माइनस 530 रुपए और फिर सर 10 रुपए से बढ़ा फिर सर 30 रुपए से बढ़ा और फिर 20 रुपए से कम हो गया ठीक बस इतना ही लगेगा अब टोटल मिलाकर मेरे पास 4 पिरियट हो गया 1,2,3,4 ये चैंच और 1,2,3,4 ये और इन दोनों के बीच का मुझे कोरिलेशन निकालना है अगर कोरिलेशन जीरो आ गया तो और सर सीरियल कोरिलेशन टेस्ट में क्या करते है वो मैं आपको समझा रहा हूँ आटो-correlation test अलग है और serial correlation test में बस ये जो 20 रुपह यहां रुपीज में ना लेकि परसंटेज में ले लेंगे तो serial correlation test ना लेकि पर खेर मुझे correlation आपको निकालना सिखाने की तो जरुरत नहीं है पर अब जब question बना रहा हूं तो पूरी तरह से बना लूँ ज़्याद चिंता वाली बात है correlation तो ऐसे निकालना भाई ठीक है तो सर अब क्या अगर है अब हम निकालने जा रहे correlation ठीक है तियार है यस ना जाने कितना निकाला है हमने portfolio कि यह लो calculation of correlation यह topic पढ़ने से पहले portfolio पढ़ा होना चाहिए तभी बात समझ में आएगी यस सा एक तो सर य य य पीरियड घायाए गा बिल्कुल चार ही तो है तो केतने हो ठीक ही य यह हो गया उसके बाद सर एक्स ठीक है सर उसके बाद य मतलब पीरियड 2 xy उसके बाद x minus x bar बिल्कुल सही फिर y minus y bar ये भी सही x minus x bar square y minus y bar x minus x bar into y minus y bar correlation निकलना है बिल्कुल सही this is period x y x minus x bar y minus y bar x minus x bar square y minus y bar square x minus x bar और y minus y bar और ना जाने कितनी बार निकलना है एक बार लिख लेते हैं क्या 1,2,3,4 ये बाला फिकलना बिस थीस minus बिस और थीस बिस थीस minus बिस और थीस पचास ये बाला पचास, दस, थीस और minus 20 पचास, दस, तीस और minus 20 भगवान करें सही हूँ ठीक है सर अब ही क्या एक्स बार निकलना आपको आता है बोलो हाँ, हाँ सर एक्स बार निकलना हमको आता है तो सबको जोड़ देते है बीस प्लस थीस minus बीस प्लस थीस तो सर ये होगा है 60 50 प्लस 10 प्लस 30 minus 20 और सर ये होगा है 70 तो एक्स बार निकल जाएगा यहाँ निकल लेता हूँ एक्स बार डिवाइड बार फोर होगा कोई शक 60 डिवाइड ये मुझे दिखाना तो नहीं न 15 डिवाइड बार फोर क्यों होगा अगर ये वताना पढ़ा तो भी यहाँ फिर तो दिक्कत है और ये आगा 17.5 ये परशंटेज में नहीं है तो मत हो जाना है तो कोई दिक्कत है अभी x minus x बार 20 minus 15 15 तो तो 5 30 इस वेड़ तो 15 20 minus इस वेड़ तो minus 35 30 इस वेड़ तो 50 ठीक है 50 minus 17.5 32.5 10 इस वेड़ तो minus 7.5 30 इस वेड़ तो 12.5 12.5 minus 37.5 तो ये अगे साथ 25 तो ये अगे साथ 25 तो तो 15 इस वेड़ तो 25 1225 25, 225, 1056.25, 56.25, 56.25, 156.25, 146.25, ठीक है, अब सर इन दोनों का मुल्टिप्लाई करते, 5 x 32.5, 162.5, 15 x 7.5, मिनस में, 112.50, 35, मिनस में, 12.5, मिनस 4, 37.50, यह भी मैनस में, मैनस 562.50, अभी क्या करना है सर, तो अभी कम करते सब को सम कर लेते, जोड लेते, 25, plus 225, plus 1225, plus 225, 1700, 1056.25, plus 56.25, plus 156.25, plus 1406.25, 2675, 162.5, मिनस 6.25, मिनस 437.5, मिनस 562.5, मिनस 950, तो इस्टेंड दिएशन अभी कर लेते, इस्टेंडर्ड दिएशन ऑफ वाई भी निकल लेते हैं, और कोवेरियंस एक्स वाई भी निकल लेते हैं, फॉर्मूला ना भी लेकों चलेगा ना भई, इतना तो आता है अब को, एक कर लेकों अब को आता है, और क्सटेंडर्ड बखले हैं, को रिलेशन का फॉर्मूला आपको पता होना चाहिए तब ही काम होगा यहां लिख देता हूं कि अगले पेश में लिख लेते हैं तर दिक्कत के अब मुझे निकलना है को रिलेशन और को रिलेशन एक्स वाई इस एक्स फॉर्मूला क्या है हो रिलेशन और को रिलेशन चाहिए पस्त को रिलेशन कैनना है को रिलेशन निकलना है minus 237.5 minus 237.50 or standard deviation of x ketna hai 20.61 into 25.86 237.50 divided by 20.61 divided by 25.86 तो यह आगे सर माइनस में 0.44 आंसर में आप चेक कर लेजएगा हो सकता है कि आंसर कुछ अलग आया और अंसर अलग है बुक में आंसर चेंज किजएगा आंसर करेक्ट आंसर रही है पिछले आंसर बनाते समय कुछ मिश्टिक हुई होगी करेक्ट आंसर रही होगा अब क्या कोर्रेलेशन माइनस कोर्रेलेशन अब को एक बार डाइग्राम से समझाने के कोशिश कर सुनो बच्चों सुनो यह होता है 0 इधर नेगेटिव इधर पोजिटिव नेगेटिव मतलब माइनस वन और इधर प्लस वन तो कोर्रेलेशन जीरो यहां फिर इसके आसपास होना चाहिए इट मेंस 0.25 चल जाएगा या तो माइनस 0.25 चल जाएगा इट मेंस अगर कोर्रेलेशन यहां है अगर कोर्रेलेशन यहां एसे मार्केट कोलते हैं एफिशेंट पर correlation यहां नहीं है actual में correlation आया है minus में जो कि ठीक है अच्छी बात है लेकिन minus में यहां आया है minus 0.44 मतलब ऐसे market में जिसमें negative correlation है यह आप बता सकते यार एक period का बढ़ेगा तो दूसरे period का सरजी कम होगा और अगर आप बता पा रहे हैं अनुमान लगा पा रहे हैं ऐसा market inefficient market मतलब weak form of efficient market नहीं है बस यही बात लिखने थी since correlation is not between minus 0.25 to plus 0.25 hence market is not if वीक फोर्म अफ एफिशिएंट मार्केट यह एफिशिएंट इस इस आटो गॉर्लेशन टेश्ट एग्जांमें भी आए था एग्जांम का भी कोशिशन कर वारह हूं देखा रहों कामसे कम वाई सब अनने कोर्रेलेशन किसी और तरी किसी निकाला ठीक है क्या फर्क पड़ता है? हमने जो correlation निकाला और उन्होंने जो correlation निकाला ऐसा हो इनसकता कि answer अलग-अलग जा है भई, correlation तो correlation ही है उन्होंने कुछ अलग-अलग forms कहा है, हमें मतलब नहीं हमें correlation ने मतलब। या तो फिर उन्हों ने जो करवा रहा का वो रट्टा मारना बढ़ेगा अब उसके बीचे अलग से मुझे correlation निकालना, correlation निकालना, यह बात कता है फिर यहां तक क्या concept समझ में आके है इसी तरह से क्योंकि exam में भले ही नहीं आया है पर भी कर लो, इसी तरह से एक और होता है, फिर आगे मैं question ले ले के चल रहा हूँ वह है serial correlation test सर उसमें क्या करना हो था उसमें कुछ नहीं, यही table बनेंगी, इसी को मैं serial correlation test, इसी question को मैं serial correlation test निकालने की कोशिश कर रहा उसमें मैं correlation क्या होना चाहिए जीरो होना चाहिए, सारी कहानी होई है, बस यहां हमने रुपीज में ले रखा था और serial correlation test मैं percentage में लेना, और percentage कैसे निकलेगा, तो सुन लो percentage काम ऐसे 20 divided by 500 पिसला वाला प्राइस होगा ना 20 divided by 500 into 100, 4% 30 30 divided by 5 to 0 into 30 divided by 5 to 0 into 100 मतलब पिछले प्राइस से कितना बड़ा 5.77 20 divided by 550 minus 3.64 30 divided by 530 into 100 5.66% तो अब यह ना ले कि इसका relationship without gaan रे किला थे है 50 divided by 50 x 8.62 10 थे वाफ्यर्यर्यर्यर्णे थे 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 कि रे ना स了 6 portion 20 minus में divided by 570 minus में 3.51 बस अगर इसके बीच में correlation निकाल रहा है तो यह बन गया auto correlation test लेकिन इनके बीच में correlation निकाल रहा है तो यह बना सर serial correlation बस और कुछ नहीं है सर कर ले कि इसको भी निप्टाते हैं ठीक है मेरी बात समझने आ जाता है भाई पिछली बार वी मैंने यह समझाया था auto correlation test जब पिछली बैच में करवाया था ना तो मैंने गा पता नहीं आएगा की नहीं आएगा कर लो आ गया serial correlation test तो अभी तक आया नहीं है पता लगा फिर आपकी किस्मत कर आप एक तो जाएगा हमारा period यह जाएगा x यह जाएगा y x-x bar y-y bar x-x bar square y-y bar square and लेखे लेते हैं तो ज्यादा दिक्कत नहीं होगा 1 2 3 4 4 5.77 4 5.77 3.64 5.66 8.6 to 1.89 5.56 5.56 or 3.51 इसके बातों समक को पता 4 plus 5.77 5.67 minus 3 3.64 plus 5.66 11.79 ठीक है x-bar लिख लेए करूए दो डिख लेए 2.95 3 स्था щi ठीक है this minus this. . ठीक है यह काम भी हो गया है और यह प्याम प्याख अगगा है कर समय दूब़ है कर दो अगगा है कर दो कि कर दो दो, आगखगा है यह कर दो कर दबना अगगगा है अब क्या बचाने दोनों को मल्टिप्ले है बिल्कुल वैसे ही है कि हाँ भाई कुछ अंतर थोड़ी नहीं अब अंतर थोड़ी नहीं बाई कहुए है लोड़ी नहींगर भाई को मल्टिप्ले नहीं है आपर सोरा सुब जग सब्सक्रीब इन सुब सब्सक्रीब सुब सब्सकِّ सुब बस इसको जोड़ देन है प्लस 7.95 प्लस 43.43 प्लस 7.34 30.03 plus 1.56 plus 5.86 plus ठीके जी जी सर तो फड़ाफट से गाम कर लेते एक तो निकल लेते इस्टेंडर्ड डेविशन अफ एक्स दूसरा इस्टेंडर्ड डेविशन ओफ वाई तीसरा कोवेरियंस एक्स वाई एक्स प्लस्टेंडर्ड लेविशन अवाई बफ़ वाईब्फ़ लेविशन अवाई प्लस 29. यह नहीं कले ही को रिलेशन है, यास, फारून ला नहीं लिखना हम उता है आप को रता है? समझाने के पिछे बस यह है, तो सर अंतर क्या नहीं कला, लगभग तो अंसर नहीं आया, पॉइंट फो, पॉइंट फो, तो वैसे भी राउंड अफ मैं आजाता है, हाँ लगभग उच नहीं, बस मैं आपको यह समझाने के कोशिश कर रहा था, कि आटो को रिलेशन टेस्ट क क्या होता है, सीरीहल कोरिलेशन टेस्ट क्या होता है? क्या बात कतम हो चुटी, बस legal तो इतना ही तॉ था, तो उसके लिए, एक्जाम में जो कॉशन आया था, बच्चे ज्यादा परिशन क्यों थे, क्यों थे, मैं बता रहा है। एक्जाम के कोश्चन से पहले एक कोश्चन और है ये भी देख लिए इस कोश्चन के बाद कर आँ ये मेरी बुक में पहले से डला हुआ है इसमें लिखा प्रिंट नहीं है आप यहां लिख लिजिएगा आपको चेक करना है आटो कोर्रेलेशन टेस्ट से कि वीक फॉर्म मार्केट है या नहीं है जैसे उपर लिखा हुआ है वेक फॉर्म आफ एफिशेंट मार्केट करें लिखा नहीं है आटो कोर्रेलेशन टेस्ट तो नीचे प्रिंट नहीं है आप देख लेशे अब जबकि इतने सारे प्राइस है तो बच्चे ऐसे कोश्चन सर आपने जो कर अब इसमें आपको कितने डेस है तो यहां से डेस काउंट करोंगे तो टोटल क्लोजिंग प्राइस यह वाला प्राइस देखना है तो ट्वेंटी डेस है तो आपको दस-दस दिन का पिरेड बनाना पड़ेगा जैसे कि मैंने बनाया है इट मेंस यह एक पिरेड हो गया और यह एक पिरेड हो गया और आटो कोर्रेलेशन टेस्ट तो सबसे पहले आपना प्राइस लिख दीजिए ठीक है इस्टेट मेंट ऐसा बनेगा तो यह मैंने पहले दस दिन के प्राइस लिखा है सुनों से राउंडेट अफ करना है कि राउंडेट अफ नहीं किया यह MSXL में काम हो रहा था नहीं इसलिए राउंडेट ओफ हो गया वाकि यह नहीं है इटमेंस आपको लिखना पड़ेगा 1912 रुपे 25 पैसे और आपको लिखना पड़ेगा 1946 रुपे 5 पैसे और इन दोनों के डिफरेंस निकालोगे तो यह सहीं है यह करेक्ट डिफरेंस ठीक है तो प कि यह किया हो गहाए नाइन प्रैस क्या कसम से वूलो को अगर मालू पिसला कोश्चन करते है और यह कोश्चन अगजाम में आ जाता तो क्या हमसे हो नहीं पाएगा को लिखन निकालना भाई इसके बाद क्योह नहीं हो सकता आराम से हो सकता तो से पेर कैलकूलेशन कर के दे बड़ी सी सर्म होना चाहिए कि यार इसमें calculation में कितना time लगना है और गलती होने के full chances है तो भई थोड़े number बढ़ा दो कम से कम, number जादा number का question दो, 8 number का question दे रहा हो इसको ले लिए x, इसको ले लिए y, x और 9 से divide किया होगा, total तो यह आ गया, this is x-bar और यह आ गया, जिसको मैं बोल रहा हूं y-bar और फिर क्या किया होगा मैं, x-x-bar और क्या किया होगा, y-y-bar, this minus this, तो यह आ गया होगा मैंने तो computer से कर दिया, ms-excel से कर दिया, मेरे पास इतना time नहीं था, पर इसमें कोई शक की बात नहीं, 100% में आप, जो कहना चाहती है, मैं आपकी बात से सहमत हो, कि sir, calculation में बहुत ज़्यादा time लगेगा, हाँ, जी मैं जानता हूँ, और उसके बाद यह क्या होगा, x-x-bar और यह आगया हमारा standard deviation of x, और यह आगया standard deviation of y, और यह जो आया, यह है covariance x, y, और अकर correlation निकाल रहा हूँ, तो correlation आगया, 0.32, यह correct answer है, ms-excel में बनाए गया, तो ही 0.32, क्या यह market, efficient market है, कि नहीं, no, क्योंकि correlation, minus 0.25 होना चाहिए, लेकिन यह 0 के आसपास नहीं है, यह minus 1 के पास जा रहा है, इसलिए यह weak form of efficient market taste में फैल होता है, तो यह चक्कर था, it means concept होई है भई, पर calculation बहुत है, ठीक कैसे, यह question आया था exam में, इस attempt में, autocorrelation test का, क्या बोला था, जला देखो कि, Mr. X की opinion है कि market weak form of market efficiency, in order to test the validity of his impression, he has collected the, कितने दिन का, 20 दिन का information दे रहा है, और आपको weak form of efficient, और साब सब लिखा, autocorrelation test से, अगर, पिछले दो question किये, यह question ना बने, ऐसा हो नहीं सकता, हाँ, मैं फिर से agree हूँ कि, भई, calculation में time ज्यादा लगेगा, 10-10 दिन में बाड देना, 10 दिन, और 10 दिन, यह लो, इसको ले लेना, period 1, इसको ले लेना, period 2, आप इन दोनों के बीच में correlation, ना कुछ आजीब से table से निकालना है, हमें नहीं पढ़ना उस चक्र में, correlation हम जैसे निकाल रहे हैं, वैसे हैं निकालेंगे, correlation इन्होंने ये वाला, बच्चे ये पुछ रहे हैं, ये क्या है, आपके लिए important क्या है, ये वाला, this is important, आपका answer 0.405 आएगा, लिख कर रख लो, अगर आप मेने जैसे करवाया हैं, वैसे करते हो, पर फिर कुछ correlation निकालन आपको आता है, portfolio में correlation आप ऐसे निकालते हैं, मैं आपसे बोल रहो, answer भी है ये आएगा, क्यों बेकर में पढ़ना हैं, correlation निकालें, correlation 0.405 आएगा, ये वीक फॉर्म नहीं है, 0 का सपास होना चाहिए था, सबसब लिका, market does not show the weak form of efficiency, ठीक हैं जी, हाँ जी, ये था weak form को test करने के तरीके, तीन, run test generally आता है, जो मैं पिछली class में करवाया था, auto correlation test, अभी हो गया आज, और उसी में मैंने serial correlation test भी करवा दिया, तो weak form को test करने का तरीका मैं आपसे discuss कर चुका हूँ, आज ही क्लास में और एक काम कर ले थे, कुछ और test है, जो semi strong form of market को भी test करने का तरीका है, हाला कि मैं फिर से बोल रहा हूँ, वो question study material में नहीं है, पर वो यह आ गया तो, तीन होते हैं, एक strong form of efficiency, उसको चेक करी नहीं सकते हैं, दूसरा, weak form, उसके लिए 3 test, run test, auto correlation test, शिरी इलकुल, और यह कौन सा बोलो था मैंने आपको, semi strong form of market को क्या test किया जा सकता है, हाँ, उसका एक question मैंने उठाया है, वो कर लेते हैं, वो यह बाहर से उठाया होगा 100%, ठीक है जे, चलो चलते हैं उस question पर,